तो कैसे हो बच्चों I hope कि अच्छे होंगे मैं चंदन सर और यह आपका प्यारा सा अपना सा ब्रूटिफूल सा अच्छा सा योटोग चैनल चंदन फ्रेजिक्स सेंटर बच्चों आज के इस लेक्चर में हम लोग अगली प्रोपर्टीज से बात करेंगे जो हमने पीछले ल इस प्रोपर्टीज के टॉपिक को ठीक है जो हम लोगों का सबसे लास्ट लेक्चर है तो आए ये देखते है चलिए आज आए प्रोपर्टीज नमबर फाइब पे ठीक है एफ दा एंगल between two vector age zero degree then the year resultant of cross product will be क्या होगा तो ध्यान दो भाई मेरे c vector is equal to हम मान लेते हैं a vector cross b vector is equal to a vector का mode b vector का mode cross product sine theta n cap a b sine theta theta की value zero degree n cap sine zero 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 into koi with term is equal to zero six number यही केस अगर ऐसे रहे कि इफ दा एंगल बीट्वीन two vector is 90 degree then the year resultant of cross product cross product will be तब क्या करिएगा तब हम लोग ना इंदान्स करेंगे नहीं रहे नहीं करेंगे product तोड़ेंगे तो mode vector a mode vector b cross product sine theta n cap is equal to a b sin 90 degree n cap is equal to a b n cap यहाँ आएगा तो वीडियो को पास करिए और इसको लीखिए चलते हैं हम लोग अगले seven number example पे तब तो अभी आपको बहुत सारे समझाने है ना तब तो आपको समझ में आएगा आई हो बच्चों क्या आपने इसे लिख लिया है मैं अब इसके आगे चलता हूँ मैं अभी एक ही मिटाता हूँ यह वाला थोड़ा इसी पर set करता हूँ एक और example ताकि आपको एक चीज़ और समझ में आ जाए अब मैं जो एंगल ले रहा हूँ वह एंगल ले रहा हूँ 180 डिग्री ठीक है तो कहता है इसका resultant क्या होगा तो देखो जा रहा c vector is equal to vector a cross vector b is equal to vector a का mode vector b का mode cross product में sin theta इधर n कैप यानि a b shine 180 degree n कैप sin 0 भी 0 होता है और sin x 180 भी 0 होता है is equal to 0 समझ में आया तो अब वीडियो को pause करिए फिर लिखिए फिर मैं इसके आगे बढ़ता हूँ आई हो बच्चों कि आपने वीडियो को pause करके इसे लिख लिया होगा तो अब आपका ये जन्म सिधर अधिकार है कि इसको मिटा दिया जाए और अगले एक्जामपल पर बढ़ा जाए ना तो अब आजाए नेक्स्ट जो हम लोगों का 8 नमबर एक्जामपल है 8, एक नहीं रहे, 8 मिन्स 8, तो 8 नमबर जो अब प्रोपर्टीज है, एक्जाम्पल नहीं, प्रोपर्टीज है, वो कहता है कि derivative of cross product, cross product का derivative क्या होगा, ठीक है, अब आजाओ, तो ऐसे कर दो derivative के लिए, a vector cross b vector by dt, अच्छा मैंने आपको basic mathematics के lecture में differentiation पढ़ाया था, और मैं आपको लिखाया था, कि u into b का अगर multiplication करना और differentiation में, तो उसका formula होता है, कि u को रख लिजे, b का differentiation करिए, पलस b को रख लिजे, और u का differentiation करिए, मतलब u को रख कर b का differentiation, फिर पलस sign, फिर b को रख करके u का differentiation, यह मैं आपको basic mathematics जवाब को पढ़ाया, तो वहाँ पर मैं आपको differentiation का rule बढ़ाया था, तो वही चीज़ यहाँ पर क्या करो, इस में से a vector को रख लो, और b vector को differentiate कर दो, ठेक, पलस, अब क्या करो, b vector को रख लो, और a vector को differentiate कर लो, यदि आपने यह वाला formula अगर नहीं पता, कि यह u into v क्या होता है, differentiation अगर आपको नहीं पता, integration आपको नहीं पता, तो आप क्या करना, सर्च करना, चंदन phasic center, लिख देना वहाँ पर differentiation, youtube के सर्च में जाकर के लिखना, चंदन phasic center, differentiation, तो रत वो आपको वेडियो पर लेके चला जाएगा, वहाँ पर देख लेना, या integration देखना होगा, तो चंदन phasic center, integration लिख दीजेगा, वो वहाँ पर लेके चला जाएगा आपको, ठीक है, तो या फिर topic का नाम लिखके बाद में लिखिया, चंदन phasic center, फिर वहाँ से भी आजाएगा, चेक, तो आपने, आपने क्या करना है, यह लिखना है, अब चलिए, properties number 9 पर, मैं कुछ क्या करता हूँ, अच्छा, पहले, आपको derivative of cross product तो आपको समझ में आये गया होगा, नहीं, अब मैं इस पर थोरा सा example ले लेता हूँ, example of cross product, क्या है इसका example, तो जह हम लोग rotation में चलेंगे, तो वहाँ परेंगे, torque vector is equal to r vector cross f vector, यह परेंगे, अब जब इसका product तोड़िएगा, तो हो जाएगा r vector का mode, f vector का mode, और cross product में sin theta, यानि आप इसको r f sin theta के रूप में तोड़ेंगे, जल्दी से आप पूरे को लिखिए, फिर हम लोग इसके आगे चलते हैं, ठीक, थोड़ा सा और example लेंगे, वहाँ पर, ताकि आपको और अधिक समझ में आ जाए, तो आई हो बच्चों, क्या आपको ये समझ में आ गया होगा, अब अगर मान लीजिए, कि इसी में अगर आपको ये निकालने के लिए कह दिया जाता, कि यदि आपने क्या करना है, area of triangle निकालना है, क्या निकालना है, ये कितना नमबर था, साय ये 9 नमबर था, 10 नमबर प्रपरटीश होगा, तो अब लिखलो, area of triangle, आप area of triangle का formula तो जानते हैं, क्या होता है, 1 by 2 into L into B, लेकिन physics में क्या करना, 1 by 2 into, इधर कर देना cross product, A vector cross B vector, हाँ, इसका formula बन गया, जब अगर cross product के रोप में, area of triangle निकालना हो, तो इस वाले formula से निकल लिएगा, पहले इसका product तोड़ लीजिएगा, फिर 1 by 2 से multiply कर लीजिएगा, answer आ जाएगा, ठीक है, 11 नमबर प्रपर आजाएगे, area of parallelogram, area of parallelogram क्या होता है, तो आप लोग जानते हैं, सिधा हम लोग ln to b करते हैं, ठीक है, तो इसी को आप vector के रूप में क्या करोगे, vector a cross vector b करोगे, आपको इसका value निकल के आजाएगा, जल्दी से आप इसको लीखिए, एक और इसका कुछ rule है, वो मुझे आपको बताना, एक और प्रपरटिज है, जो मुझे आपको बताना है, जल्दी से पहले आप इसको note करिए, इसको लीखिए, फिर हम लोग इसके आगे बात करते हैं, तो आई हो बच्चों, क्या आपने इसे लिख लिया होगा, तो बच्चों, अब जो मेरे पास 13 number properties, और most important of, यह properties है, वो है matrix method, अब आजाईए, इस matrix method का हम चर्चा करते हैं, माल लीजिए, कि आपको a vector is equal to, दे दिया गया, ax vector i cap, plus ay vector j cap, plus az vector k cap, ठेके, और b vector is equal to, दे दिया गया, by vector j cap, bx पहले, x-axis होगा न, पहले, bx vector i cap, plus by vector j cap, plus bz vector k cap, तो आपने क्या करना है, आप जब इसका resultant निकालोगे, ठीक है, जैसे आप इसका resultant निकालने के लिए, c vector is equal to, vector a cross vector b करोगे, तो आपने क्या करना है, यहाँ पे लिख लेना है, यह vector a, और यह लिख लेना है, vector b, ठीक, देखो, आप पहले i cap, j cap, और k cap को अलग कर लेना, ठीक है, i cap, j cap, और k cap को अलग कर लेना, अब देखो, vector a के सामने, vector a के सामने vector a की value, और vector b के सामने vector b की value, देखो आप यहाँ पे, a vector का value i cap के लिए क्या है, a vector का value i cap के लिए है, ax vector, j cap के लिए क्या है, तो ay vector, अरे वा, k cap के लिए क्या है, az vector, फिर से B वेक्टर के लिए क्या है तो B वेक्टर के लिए I cap के according I cap के according B वेक्टर का value B X vector फिर से देखो J cap के लिए B वेक्टर का value B Y vector K cap के लिए B vector का value B Z vector आप समझो इस A vector जो उपर जो vector होगा उसकी value plus में लेना इसकी value minus में लेना यह trick होता है ठीक वैसे 12 में जाओगे तो mathematics में matrix बड़े depth में पढ़ना है वहाँ पर समझाएंगे अभी मैं आपको बस trick लेके चल रहा हूं तो अब जब इसका A vector cross B vector करोगे तो सबसे पहले आपको क्या करना है यह जो I cap है इसको निकाल लेना पहले I cap के लिए काम करिए तो जब I cap के लिए काम करते तो उसमें trick है कि I cap के नीचे सभी को cancel मारो जैसे I cap के नीचे यह पूरा को cancel और I cap के सामने cancel जिसके लिए तुम ठीक है value लिखने जा रहे हो उसके नीचे और उसके सामने का line cancel हाँ हाँ I cap के नीचे पूरा cancel I cap के सामने पूरा cancel तो बच जाएगा A Y A Z BY B Z ठीक है तो यह बच जाएगा पहला यह दूसरा यह तीसरा यह चोथा यह तब की बाते हैं जब I cap की value लिख रहे हैं तो I cap के नीचे cancel सामने cancel तो बच यह जाने आई 4 गो तब इसका cross गुना करो एक का 4 से दू का 3 से cross गुना ऐसे और ऐसे यह इसका गुना इधर और इसका गुना इधर तो एक का 3 से करो तो क्या वजाएगा A Y Vector गुना B Z Vector तो यहाँ पर लिख देना A Y Vector गुना B Z Vector अब यहाँ देख भाई मेरे यह B Vector के साथ का value किसके लिए है माइनस के लिए कैसे यह ऐसा क्यू कर रहे है तो इसका cross करने के बाद sign आपको माइनस लेना है ठीक है अब फिर अब देखो 2 का 3 के साथ A Z Vector BY Vector A Z Vector BY Vector यह आ गया यह I Cap के लिए हो गया अब मैं इसको मिटाता हूँ इसका आप कामियाँ पर नहीं है अब ज़रा आ जाओ अब किसमें देखना है तुमको अब J Cap के लिए value निकल लेकिन ध्यान रखना I Cap के value को plus में J Cap का value minus में और K Cap का value plus में लेते हैं यह ट्रिक मैं आपको सिखा रहे हैं तो I Cap का value हम plus में ले लिए J Cap का value यहाँ पर हमों किसमें लेना है J Cap का A का sign minus में लेना है तो minus J Cap फिर वही रूल लगाओ जिसका तुम अभी J Cap निकल रहे हैं तो J Cap के नीचे cancel और J Cap के सामने वाला पूरा cancel तो बच जाएगा आप 1, 2, 3, 4 एक, दो, 3, 4 एक का गुना 4 से और दो का गुना 3 से तिर चा गुना नहीं तो पहले यह है तो इसका गुना करो इससे तो क्या हो जाएगा A X Vector B Z Vector A X Vector गुना B Z Vector minus इसका तिर चा तो A Z Vector cross ये वाला B X Vector plus ठीक है ये वाला के कैप हम इधर लिखते हैं यहां से आगे पलस में के कैप के लिए वावे इसके नीचे cancel इसके सामने cancel तब तो बच जाएगा 1, 2, 3, 4 एक का गुना 4 से तो क्या होगा A X Vector B Y Vector minus 2 का 3 से तो A Y Vector B X Vector ठीक है मैं इस पर आपको numerical करौँगा पूरा concepts clear हो जाएगा तो ये आपका एक formula आगया ठीक जिसको रटा नहीं जाएगा समझा जाएगा ठीक है रटोगे तो बैर हो जाओगे ठीक है इस पर अब हम चलिए डिजिटल राइटिंग पैट पर फिर एक numerical करेंगे फिर इसके आगे हम आपको वेक्टर का projection निकालना सिखाएगे ठीक है जल्दी पहले आप इसको note करिए फिर हम लोग इसके आगे बात क रखते हैं तो आजा बच्चो अब बैहतरी और सबसे लास्ट टॉपिक है रेक्टर का ठीक है वो है प्रोजेक्शन और कंपोनेंट कंपोनेंट ओफ ए वेक्टर अलोंग Another Vector Another Vector चलिए जड़ा समझे मैं यहाँ पे क्या करता हूँ सबसे पहले मैं यहाँ पे एक वेक्टर ले लेता हूँ और यह वेक्टर है वेक्टर A और दूसरा वेक्टर मैं ले लेता हूँ वेक्टर B दोनों के बीच का एंगल ठीटा यदि हम इस पे माल लेते हैं कि a vector dot b vector है तो इसका product तोड़िएगा dot product में cos theta और इधर मैं अगर लिख भी देता हूँ कि b vector dot a vector फिर भी इसकी value a b cos theta ही होगी ठीक है हम यहाँ पर बात करते हैं कि माल लीजिए component of b vector along a vector तो b vector का component मतलब आपने क्या करना है ठीक है आपने ये करना है कि b vector का component मतलब आपको ऐसे लिखना है b vector dot a vector यानि b vector का component तो b vector में cos theta ठीक है तो b vector का mode a vector का mode और dot product में cos theta जिसको हम या तो हम इसको b a cos theta लिखें या हम इसको a b cos theta लिखते हैं बात बड़ावार है ठीक है अब ज़रा समझिए मैं इसी में अगर ऐसे लिख दूँ कि a vector dot b vector बरावर a b cos theta और मैं आपको कहूँ कि यहां से तुम cos theta का value निकाल लो तुम क्या कहोगे? कि सर a vector dot b vector उपर चला जाएगा a b नीचे हाँ बात सही है a vector dot b vector by a b यह हो गया cos theta की value ठीक है? लेकिन अगर मैं तुमसे पूछ दूँ कि इसके condition में मुझे निकालना है component of b vector तब तुम क्या करोगे? लिखोगे b vector का component क्या लिखोगे? b cos theta तो is equal to b ले लो, अग cos theta की value यहाँ पर लगा हो, तो cos theta की value यहाँ पर क्या है? तो यहाँ पर लिख दो a vector dot b vector, अब आई में यह a b, हम डायक यहाँ से value उठाकर डाल दी, अब यहाँ पर से यह b से यह b कट जाएगा, ठीक है? अब यहाँ ऐसा नहीं करना कि sir, यह b, इस b के साथ square हो जाएगा, नहीं यह vector में है, यह vector b है, यह सिर्फ magnitude है, तो magnitude से magnitude कटेगा, magnitude से vector कभी भी नहीं कटेगा, तो जरा देखो, तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, कि a vector dot b vector by a, हम इसको चायत ऐसे भी लिख सकते हैं, a vector by a dot में b vector, अरे, किसी vector को उसके magnitude से अगर डिवाइड करें, तो उसी को unit vector काते है, unit vector किसे काते हैं, तो when a vector divided by its magnitude is called unit vector, तो a vector by mode a, तो यह unit किसका देगा, तो a vector काई, तो a cap a dot b vector, हाहा, आगे एक रिजल टेंट, ठीक है, तो यह हमको, हमको अब यहाँ पर यह क्या दे रहा है, तो it gives, it gives only direction, ठीक है, यह सिर्फ क्या दे रहा है हमको, direction दे रहा है, a cap मुझे क्या दे रहा है, direction दे रहा है, पहले आप इसको note करिए, फिर मैं इसके आगे बाद करता हूँ, वीडियो को पाउस कर लिजे, इसको लिखे, क्योंकि मुझे इसी topic का, a cap.b vector का थोड़ा सा बात, और करना है इस पर, I hope बच्चों, क्या आपने इसे लिख लिख लिया होगा, मैं अब, नहीं मुझे मिटाने से यहाँ काम चलेगा, नहीं, क्योंकि मुझे इसी पर क्या करना है, यह तो मैं अभी a scalar form में आपको प्रूव करके दे रहा हूँ, मुझे अभी इसी में क्या करना है, vector form प्रूव करना है, अच्छा चलो, इसके लिए आप यहाँ पर एक heading लगा दो, a scalar form, यह जो हम प्रूव कर रहे हैं अभी, या किये हैं अभी, यह a scalar form का प्रूव है, इसका vector form में चलेंगे, अच्छा, तो यह जो हम यहाँ पर लिखे, इसको side way हम थोड़ा लिख दे रहे है, a cap dot b vector, ठीक है, तो a cap तो हम लिखी दिये हैं, कि it gives only direction, और b vector जो है, तो यह क्या करेगा, तो it shows, it shows magnitude, यह magnitude को दर्शाएगा, अब आप इसको वहाँ पर note कर लिजेगा, ठीक है, यह पूरा आप complete करिए, ठीक है, बाद बाकि हम vector form में चलते हैं, मैं आप इसको मिटा रहा हूँ, तो इसको हम हटा रहे हैं, बाद बाकि सब कुछ की मुझे आवसकता पलेंगी, अब ज़रा जाईए, इसी को हम क्या करते हैं हम, vector form में लिखना आपको सिखाते हैं, vector form में कैसे projection तो रोहे, ठीक है, तो कहता है कि component of b vector along a vector, a vector along, तो b vector का component, तो b vector का component तो रहे हैं, तो b cos theta along a vector, मतलब a vector का direction, तो यहाँ ले लिजए a cap, ठीक है, तो यह b हो गए, और cos theta, cos theta का value यहाँ से निकाल रखें, तो डाल दीजए यहाँ, a vector dot b vector by a b into a cap, b से फिर b कटा, तो आ गया, a vector dot b vector by a into a cap, यह आ गया मेरे पास, यह जो आया, यह मेरे पास आ गया vector form में, यह projection जो मैंने निकाला, यह vector form का projection आ गया, ठीक है, अब इसको जाड़ा लिखिए, vector के पूरी पूरी topic, तो मैंने आपको एक साभी, इतना साभी कोई topic नहीं छोड़ा आए, ठीक है, पूरी की पूरी आपको थ्योडी बता दी गई है, इसके आगे, अब लगबग लगबग 100 to 150 numericals मैं आपको कड़ाओंगा, वो numericals जरूर करना, ताकि यह सारे concepts आपके crystal clear हो जाएंगे, और आप बन जाओगे तेज पढ़ने में, ठीक है, तो मिलते हैं फिर, अब numerical के lecture के साथ, ठीक है, तीज़े इजाज़त, मिलेंगे अच्छे से, फिर अगले lecture में तब तक के अङ, वाप-बाइ!